सभी को मेरा राम राम। अभी तक हमने लाइन, एंगल और ट्रायंगल पे चर्चा की थी, उसके प्रश्नों को समझा था, कोशिश की थी उनको समझने की। आज हम पढ़ते हैं बहुभुज। बहुभुज किसे कहते हैं और बहुभुज की और कितनी परिभाषाएं बनती है उसके ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बहुभुज किसे कहते हैं? जो आकृति चार या चार से अधिक सरल रेखाओं से घिरी हो उसे बहुभुज कहते हैं। कहने का मतलब है कि कोई भी बड़ी आकृति हो, वो चाहे आपका वर्ग है, आयत है, पंचभुज है, षष्ठभुज है, अष्टभुज है, ये सभी जो आकृतियां हैं ये बहुभुज कहलाती है। तो इनको हम कहते हैं बहुभुज। तो बहुभुज में सबसे पहले हम वर्ग से लेते हैं कि वर्ग किसे कहते हैं। वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती है और कोण समकोण होते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारा बना हुआ है वर्ग। इसकी चारों भुजाएं बराबर है और चारों कोण समकोण है नब्बे डिग्री के। अगला हमारा है आयत। आयत की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं और सब कोण समकोण होते हैं। अब ये आप देख सकते हैं चित्र में, ये हमारी आयत बनी है। इसके भी चारों कोण नब्बे डिग्री के हैं। फर्क क्या है वर्ग से? जो इसका फर्क है वो है कि इसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर है। वर्ग की चारों भुजाएं बराबर थी, इसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर है, इसलिए इसको हम कहते हैं आयत। अगला हमारा है समानांतर चतुर्भुज। उस चतुर्भुज को समानांतर चतुर्भुज कहते हैं जिसकी सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म समानांतर और बराबर होता है। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारा है समानांतर चतुर्भुज, मतलब कि इसकी आमने सामने की जो भुजाएं है वो बराबर है, आयत की तरह बराबर है, तो इसके कोण नब्बे डिग्री के नहीं होते हैं। इसके कोण नब्बे डिग्री के नहीं है, पर जो भुजाएं हैं वो आमने सामने की इसकी बराबर है, समान अंतर है, आपस में समान अंतर पे है, पर कोण इसमें नब्बे डिग्री के नहीं होते हैं। और अगला भी इसी तरह का हमारा है, थोड़ा सा उसमें फर्क है। अगला हमारा है सम चतुर्भुज। सम चतुर्भुज की सारी भुजाएं बराबर होती है पर कोण समकोण नहीं होते हैं। अब ये आप देख सकते हैं चित्र में, ये हमारा है सम चतुर्भुज। अब ये समानांतर चतुर्भुज से किस तरह अलग है, क्योंकि समानांतर चतुर्भुज एक आयत की तरह है, पर उसमें कोण समकोण नहीं होते, भुजाएं सिर्फ समानांतर होती है। ये हमारा जैसे वर्ग होता है वर्ग की तरह है, बट वर्ग की चारों भुजाएं समानांतर है, आपस में समान है और चारों कोण नब्बे डिग्री के। इसकी भुजाएं तो समान है पर कोण समकोण नहीं है। तो सम चतुर्भुज और समानांतर चतुर्भुज में आपने यह फर्क करना है। समान अंतर चतुर्भुज है तो जिसका आपस का अंतर समान है पर कोण नब्बे डिग्री के नहीं है, ये हमारा समानांतर चतुर्भुज है। और सम चतुर्भुज, सम मीन्स बराबर, सम चतुर्भुज मीन्स चारों भुजा बराबर तो है पर कोण समकोण नहीं है। तो ये आपस में इसमें फर्क करना है और इसमें जब इसकी परिभाषाएं आए तो इसमें आपने उलझना बिल्कुल भी नहीं है। अगला हमारा है समलंब चतुर्भुज। उस चतुर्भुज को कहते हैं जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म परस्पर समानांतर होता है। अब आप ये देख सकते हैं चित्र में, ये हमारा बना हुआ है। तो इसका जो एक युग्म है, एक जोड़ा है, वो आपस में समान अंतर पर है। जैसे आप देख सकते हैं ये ए बी और आपका डी सी रेखा है दी हुई है। तो ये जो रेखाएं हैं आपस में ये समान अंतर है, एक युग्म इसका समान अंतर है, तो इसको हम कहते हैं समलंब चतुर्भुज। अगला हमारा है विषम कोण आयत। इस चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है लेकिन कोण समकोण नहीं होते हैं। तो जैसे हमने समानांतर चतुर्भुज में पढ़ा था उसी तरह से ये भी हमारा है विषम कोण आयत। विषम कोण आयत का मतलब है कि इसमें आपने उलझना नहीं है। विषम कोण मीन्स अगर आयत में समकोण है तो वो आयत ही है, और यदि आयत में समकोण नहीं है तो वो विषम कोण आयत कहलाती है। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं ये हमारी है विषम कोण आयत। अगला हमारा है विषम चतुर्भुज। इसकी कोई भी भुजाएं समानांतर नहीं होती है, लेकिन आसन भुजाओं के दो जोड़े बराबर हो सकते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारी बनी हुई है विषम कोण चतुर्भुज। इसमें जो रेड लाइन से जो दो लाइनें इसमें शो की हुई है, इस ये जो है ये एक जोड़ा जो है वो आपस में समान बराबर हो सकता है, तो इसको हम कहते हैं विषम चतुर्भुज। अगला हमारा है समबहुभुज। ऐसी बहुभुज जिसकी सारी भुजाएं समान हो और सारे कोण समान हो, तो उसको हम कहते हैं समबहुभुज। जिसकी सारी भुजाएं, जैसे पंचभुज है तो पांचों भुजाएं बराबर अगर है तो वो है समबहुभुज। षटभुज है जिसकी सारी भुजाएं बराबर होगी तो वो भी समबहुभुज। जिसकी सारी भुजाएं बराबर होगी, सारे कोण बराबर होंगे, ऊपर नीचे बिल्कुल भी नहीं होंगे, ज़्यादा कम नहीं होंगे, तो उसको हम कहते हैं समबहुभुज। और वो आकृति कोई भी हो सकती है, उसमें फिक्स नहीं है कि ये यही आकृति है जो है वो समबहुभुज है। कोई सी भी आकृति समबहुभुज हो सकती है जिसकी सभी भुजाएं और कोण बराबर होंगे। अगला हमारा है कर्ण। बहुभुज के एक कोण से दूसरे कोण को छोड़ तीसरे कोण को मिलाने वाली रेखा को कर्ण कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में ये देख रहे हैं, ये हमारा है कर्ण। अब ये ए बी सी एक कोण बना हुआ है और जो ए सी है ये इसका कर्ण है। तो ये एक कोण से, जैसे मान के चलो आप ए कोण से अगर ये रेखा जा रही है तो बी कोण को छोड़ रही है, दूसरे कोण को छोड़ रही है और मध्य से तीसरे कोण को मिला रही है। तो तीसरा कोण कौन सा हो गया? सी। तो ए सी जो रेखा है ये हमारी है कर्ण, इसको हम कर्ण कहते हैं। अगला हम इसमें जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे उत्तल बहुभुज। जिस बहुभुज का प्रत्येक कोण दो समकोणों से कम हो उसे उत्तल बहुभुज कहते हैं। ये बहुभुजें पेपर में बहुत ज़्यादा ये पूछी जाती है कमीशन में। तो ऐसी बहुभुज जिसके, जिसका एक कोण दो समकोणों से कम हो, कम मीन्स 180 डिग्री से कम हो। जैसे आप आकृति में देख रहे हैं, इसके जितने भी कोण है वो सभी कोण जो है वो 180 डिग्री से कम है, एक एक कोण जो है वो कम है इससे, ठीक है। जोड़ा नहीं कह रहा है, ये कह रहा है कि एक जो कोण हो, प्रत्येक कोण जो है वो दो समकोणों से कम होगा। तो जैसे आप देख सकते हैं इसमें सभी जो कोण है वो 180 डिग्री से कम है। अगला हमारा है वृत्त बहुभुज। जो वृत्त बहुभुज है वो है जिस बहुभुज का कोई भी कोण दो समकोणों से अधिक हो उसे वृत्त बहुभुज कहते हैं। इसको हम रिफ्लेक्स Polygon भी कह सकते हैं। और ये जो हमारा है इसका एक कोण जो होता है वो 180 डिग्री से ज़्यादा होता है। कोई सा भी कोण इसका हो सकता है। जैसे आप ये देख रहे हैं ये एक कोण इसका जो है वो 180 डिग्री से ज़्यादा है, तो ये इसको हम कहेंगे रिफ्लेक्स Polygon या वृत्त बहुभुज या Polygon भी हम इसको कह सकते हैं। ये हमारा है, इसका बहुत ध्यान रखना है। उत्तल बहुभुज और वृत्त बहुभुज जो है वो ये दोनों बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगला हमारा है विकर्ण। वे रेखाखंड जो किसी बहुभुज के दो आसन शीर्षों को मिलाने से बनता है उसे विकर्ण कहते हैं। तो ऐसा बहुभुज है, आप देख सकते हैं इसमें ये हमारा है विकर्ण है। किसी भी बहुभुज के दो दो शीर्षों को ये मिला रहा है, ये दो शीर्षों को मिलाने से बन रहा है। जैसे पेंटागोन यहाँ बना हुआ है और पेंटागोन का ये जो है वो कर्ण मिला रहा है पेंटागोन के, तो ये हमारा है विकर्ण, जो कर्ण होता है वो होता है जिस भी आकृति में यदि 90 डिग्री का कोण बना हुआ है, जैसे मैंने कर्ण पे आपको दिखाया था, और वो उसके कोणों को मिला रहा है, विकर्णों को मिला रहा है, जिस भी आकृति में 90 डिग्री का कोण है, जैसे आयत है, वर्ग है, आपका त्रिभुज है, वो भी समकोण त्रिभुज आदि है, तो वो है आपका कर्ण। और यदि बहुभुज है, कोई सा भी बहुभुज है पर उसके कोण 90 डिग्री के नहीं है, तो वो हमारा होता है, उसको हम कहते हैं विकर्ण। जैसे पेंटागन है, आपका षटभुज है, सप्तभुज है, यदि इन बहुभुजों के कर्णों को यदि मिलाया जाता है तो उनको कर्ण नहीं कहेंगे, उनके शीर्षों को जब भी मिलाएंगे तो उसको हम कहेंगे विकर्ण। ये इसमें फर्क है, इस तरह से इसको हम लर्न कर सकते हैं। अगला हमारा है आयत का अंतरंग। आयत का अंतरंग समतल का भाग है जो आयत से घिरा हो। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारी आयत बनी हुई है, इसके अंदर जो ये अलग से कलर हमने किया हुआ है, ये हमारा है आयत का अंतरंग। पर इसके साथ जो बाहर की लाइन है वो इंक्लूड नहीं होती है, यही ध्यान रखना है। ये कमीशन में बहुत बार पूछे गए, दो प्रश्न इसके बनते हैं, एक आयत का अंतरंग और एक आयताकार क्षेत्र। तो आयताकार क्षेत्र या आयताकार प्रदेश पे मैं बाद में भी आपको दूसरी डेफिनेशन में बताऊंगा। इसमें आप समझिए कि ये हमारी आयत बनी हुई है और जो कलरफुल जो है दिया हुआ है, अंदर से कलर दिया हुआ है, कलर वाला भाग है, ये है आयत का अंतरंग। अगला हमारा है आयताकार क्षेत्र। आयत और आयत के अंतरंग के सम्मिलन को आयताकार प्रदेश कहते हैं। यह भी जो कमीशन हुआ था 2017-18 में, उस कमीशन में भी ये प्रश्न आया था, जिसमें कि मैंने भी क्वालिफाई किया था, तो वो उसमें भी ये प्रश्न आया था और मैंने इसमें यहाँ पे विशेष तौर पे लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो ये आपने देखना है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो आपके बना हुआ आयत है, ये है आयत बना हुआ, और इसके अंदर का जो कलर है ये इसको कहेंगे अंतरंग। बट ये इसके साथ साथ जो बाहर की लाइन है ये भी इसी में ही इंक्लूड है, क्योंकि इसका फिर क्षेत्रफल बढ़ जाता है ना, क्योंकि अगर अंदर का लेंगे आप तो उसका कमरे का यदि पूरा बाहर का विद लाइन आप इसको इंक्लूड करते हैं तो ये क्षेत्रफल इसका बढ़ जाता है। तो इसको कहते हैं आयताकार क्षेत्र या आयताकार प्रदेश। तो ये विशेष ध्यान रखना है कि यदि आयताकार आपका आयत का अंतरंग आता है तो अंदर का जो क्षेत्र है, लाइन से अंदर का जो क्षेत्र है वो हमारा है अंतरंग, और यदि पूरा आयत का बाहर से भी इसका पूरा नाप लिया जाता है तो इसको हम कहते हैं आयताकार प्रदेश या आयताकार क्षेत्र। अगला और लास्ट हमारा प्रश्न है चक्रीय चतुर्भुज। उस चतुर्भुज को चक्रीय चतुर्भुज कहते हैं जिसके चारों शीर्ष एक वृत्त पर स्थित हों, चक्रीय चतुर्भुज कहलाती है। या वह चतुर्भुज जिसके दो सम्मुख कोणों का योग दो समकोणों के बराबर होता है। अब आप ये समझिए, ये आपके पास चित्र में दिया हुआ है, ये जो चतुर्भुज है इसकी चारों कोण एक वृत्त पर स्थित है। पहले मैंने परिभाषा में बताया था कि जिसके चारों कोण एक वृत्त पे बने हुए हो, तो चारों कोण वृत्त पे बने हुए। और दूसरा इसका फैक्ट बनता है कि दो सम्मुख कोणों का योग दो समकोणों के बराबर हो। दो समकोण मीन्स 180 डिग्री के बराबर हो। तो इसका कोई से भी दो कोण आप जोड़ लीजिए, उनका सम्मुख कोण जो इसके है उनका जोड़ जो है वो 180 डिग्री ही आएगा। तो वो हमारा है चक्रीय चतुर्भुज। ये बहुत ध्यान आपने रखना है कि चारों शीर्ष जो है इसके है वो वृत्त पे बने हुए हो गए, पहली कंडीशन है। और दूसरी कंडीशन है कि दो सम्मुख कोण जो है उनका जोड़ जो है दो समकोणों के बराबर मीन्स 180 डिग्री के बराबर हो, तो उसको हम कहते हैं चक्रीय चतुर्भुज। तो ये हमारी कुछ आज परिभाषाएं थी, ये हमने चौदह पंद्रह परिभाषाएं आज हमने पढ़ी है, इसके ऊपर हमने डिस्कस किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कमीशन, ड्राइंग कमीशन में बहुत ज़्यादा आती है। और हमारे जो कक्षा के बच्चे हैं, नौवीं दसवीं के बच्चे हैं, आठवीं के बच्चे, उनको भी ये जो नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है। अगली वीडियो में मैं इससे संबंधित और जो प्रश्न है वो परिभाषाओं में नहीं आते, पर बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जैसे त्रिभुज, चतुर्भुज के आंतरिक कोण कैसे निकालने हैं, बाह्य कोण कैसे निकालने हैं, उसके सूत्र मैं इसमें बताऊंगा। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching my channel drawing study.